नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, केम छो। जैसा कि बेटा आपको पता है कि यूपी में भयंकर वैकेंसी यूपीपी की आ चुकी है और जिसके बारे में इसके पहले आप काफी कुछ जानते होंगे। आइए उसी को हम जानते हुए आगे बढ़ते हैं बेटा और इसके बारे में जानते हैं कि डॉक्यूमेंट आपका क्या क्या लगेगा, किस किस डॉक्यूमेंट के साथ आप तैयार रहिए फॉर्म को भरने के लिए, फॉर्म को फिलअप करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे। तो इसको जल्दी से कवर करते हुए आगे बढ़ते हैं हम। इसमें बताया गया कि टोटल सीटों की संख्या 60,244 है। 60,244 बहुत ज्यादा सीटें होती, कम नहीं बहुत ज्यादा होती हैं ये, क्योंकि आपको पता है कि सिलेक्शन पाने के लिए हमको एक सीट ही आवश्यक होती है, एक सीट ही हमारे लिए बहुत होती है। तो 60,244 बच्चों का सपना पूरा होने वाला है, यूपी सरकार पूरा करने वाली है। इसमें अनारक्षित वर्ग के लिए 24,102 सीटें हैं, जो आप जानते हैं। अनारक्षित वर्ग के लिए 24,102 सीटें हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए 6,024 सीटें हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 16,264 सीटें हैं। अनुसूचित जाति के लिए 12,650 सीटें हैं। अनुसूचित जनजाति के लिए 1204 सीटें। टोटल मिलाकर बेटा कितनी हो जाती, 60,244 सीटें हो जाती, जो कि अपने आप में बहुत ज्यादा हैं, अपने आप में बहुत ज्यादा हैं। तो यहां पर काफी बच्चों का सपना पूरा होने वाला है जो काफी टाइम से इंतजार कर रहे थे। आवेदन की समय सारणी की बात की जाए तो ऑनलाइन आवेदन शुरू हो रहा बेटा 27 दिसंबर 2023 से और 16 जनवरी 2024 तक ऑनलाइन आवेदन जारी रहेगा। और शुल्क समायोजन की अगर हम रजिस्ट्रेशन की बात करें तो रजिस्ट्रेशन की शुरुआत 27 से शुरू हो जाती है, 27 दिसंबर से, और अंत होता है 16 जनवरी को। लेकिन अगर हम फीस जमा करने की बात करें, अगर फी को सबमिट करने की बात करें तो टाइम मिलता है हमको 2 दिन एक्स्ट्रा, 18 तक मिल जाता है, तो 18 तक टाइम मिल जाता है। और अगर मैं फीस की बात करता हूं कितनी बेटा, यहां पर 400 सबके लिए है, 400 रुपए। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क कितनी लगाएगी बेटा, 400 रुपए लगाई गई है। आगे बढ़ते हैं, हम कुछ और चीजों कवर करते हैं। अर्हताओं की बात की जाए, कौन कौन सी अर्हता हमारे पास होनी चाहिए। पहली बात तो यह होना चाहिए कि हमें डोमिसाइल कहां होना चाहिए, तो हम नेशनलिटी कहां होनी चाहिए, तो नेशनलिटी बेटा इंडियन होनी चाहिए, राष्ट्रीयता हमारी भारतीय होनी चाहिए, भारत के बाहर का आदमी नहीं बढ़ सकता है, तो नागरिक भारत को होना चाहिए, ये सब होना चाहिए बेटा। और तिब्बती शरणार्थी हो जो भारत में अस्थायी निवास के अभिप्राय से पहली जनवरी उन्नीस सौ बासठ के पूर्व भारत में आ गए हैं। उन्नीस सौ बासठ वही वर्ष है जब भारत और चीन का युद्ध हुआ था, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर अगली बात की गई, यहां पर अगली बात की गई अर्हता में ही अगली बात की गई बेटा शैक्षिक अर्हता। किसकी बात की गई, शैक्षिक अर्हता की बात की गई। और शैक्षिक अर्हता में क्या क्या चीजें लगेंगी, शैक्षिक अर्हता में क्या क्या चीजें हमें जरूरी है, क्या क्या चीजें हमें जानना है। तो शैक्षिक अर्हता में भारत में विधि द्वारा स्थापित <coughs> किसी भी बोर्ड से, आप you, UPP हो, सॉरी यूपी बोर्ड से हो, सीबीएसई बोर्ड से हैं, आईसीएसई बोर्ड से, किसी बोर्ड से बेटा आपका 10वीं या 12वीं कक्षा अगर आप उत्तीर्ण किए हुए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, इस फॉर्म को भरने के लिए आप एलिजिबल हैं। आवेदन, आवेदन करते समय अभ्यर्थी को अपेक्षित शैक्षिक अर्हता के साथ आवेदन करना होगा, ये चीज आपको जाननी है। आवेदन पत्र में प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता की यथार्थता भी सिद्ध होनी चाहिए कि आपने जो भरा है जब आपका वेरिफिकेशन होने लगे तो वही होना चाहिए, उसमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए।
अगली बात की गई बेटा आयु सीमा की। आयु सीमा की बात की जाए तो भर्ती के लिए आयु सीमा अलग अलग निर्धारित की गई है। तो अगर मैं पुरुष अभ्यर्थी की बात करता हूं तो 18 से 22 साल है, 18 से 22 साल है पुरुष अभ्यर्थी की, जिसकी गणना कब से की जाएगी? जिसकी गणना 2 जुलाई, जिसकी गणना बेटा 2 जुलाई <coughs> 2001 से 1 जुलाई 2005। इसका मतलब यह है कि 2 जुलाई 2001 के बाद पैदा हुआ हो और 1 जुलाई 2005 तक जो पैदा हो बेटा फॉर्म वही भर सकता है, तभी उसका 18 से 22 साल पूरा होगा, 18 से 22 साल पूरा होगा। लेकिन आयु सीमा में कुछ वर्ग को छूट भी दी गई है, आयु सीमा में कुछ वर्ग को छूट भी दी गई है। और छूट किसको दी गई बेटा? महिला अभ्यर्थियों को छूट दी गई है। महिला अभ्यर्थी 1 जुलाई 2023 तक 18 से 25 साल होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए बेटा? 18 से 25 साल होनी चाहिए, ठीक ना। तो इनकी अगर मैं जन्म की बात करता हूं, इनका जन्म 2 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद होना चाहिए और 1 जुलाई 2005 के पहले, अगर इतना है तो ये फॉर्म भर सकती हैं, ठीक ना। तो ये फॉर्म बेटा फिलअप कर सकती हैं। यहां पर अगर आप यूपी के हैं, कहां के बेटा, अगर आप यूपी के हैं और आपके पास जाति प्रमाण पत्र है, यूपी के हैं और आपके पास जाति प्रमाण पत्र है, तो ओबीसी, ओबीसी, एससी और एसटी को छूट दी गई है आयु में। कितने साल दी गई बेटा? पांच साल। कितने साल दी गई है इनको? आयु में पांच वर्ष की छूट दी गई है। लेकिन यह कहा गया बेटा कि आप यूपी के हो और आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है ना। तो फॉर्म भरते समय ध्यान रखना और आपका बेटा जाति प्रमाण पत्र नया होना चाहिए। जाति प्रमाण पत्र बेटा आपका नया होना चाहिए, पुराना वाला आप उसको अगर आपके पास नहीं है तो उसको पुनः फिल फिलअप करके बेटा बनवा लीजिए, नया वाला बनवा लीजिए। अभी बताते बेटा डेट क्या होनी चाहिए। तो यहां पर अगली बात की जाए बेटा, यहां पर अगली बात की जाए भर्ती की प्रक्रिया क्या है। तो यह चयन उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी तथा मुख्य आरक्षी सेवा नियमावली 2015, तो हो सकता है एग्जाम में आ जाइए, तो ध्यान रखना बेटा, नियम नियमावली कब की बेटा? 2015 की नियमावली है, है ना। और यथा संशोधित उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी तथा मुख्य आरक्षी सेवा प्रथम संशोधन, ये 2017 के अनुसार जो नियमावली बनाई गई है, जो चीजें हम बता रहे हैं ना, ये सारी की सारी इन्हीं नियमावली के आधार पर बनाई गई है। आगे हो गए अभी ना, ठीक है। लिखित परीक्षा की बात की जाए तो यहां पर लिखित परीक्षा होगी और जो प्रश्न पत्र रखे जाएंगे बेटा उनमें प्रश्नों की संख्या कितनी होगी? उनमें प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ होगी और अंक कितने होंगे? तीन सौ होंगे। प्रश्नों की संख्या कितनी होगी बेटा? डेढ़ सौ। अंक कितने होंगे? तीन सौ होंगे। माइनस मार्किंग कितनी होगी बेटा? वन फोर्थ माइनस मार्किंग होगी। माइनस मार्किंग कितनी होगी भैया? वन फोर्थ माइनस मार्किंग होगी। समय होगा आपका दो घंटा। समय आपका दो घंटा जो कि पर्याप्त होता है एग्जाम के लिए, पर्याप्त है। समय दो घंटा होगा बेटा, जिसमें आपको सब्जेक्ट मिलेंगे सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता और मानसिक अभिरुचि बुद्धिलब्धि, ठीक ना। तो यहां पर मैथ और रीजनिंग के भी सवाल आपको मिलेंगे अच्छे खासे। तो ये सारे के सारे आपके एग्जाम से जुड़े हुए बातें बेटा यहां पर परीक्षा ओएमआर आधारित होगी। परीक्षा कैसी होगी बेटा? अभी तक ऑनलाइन हुआ करती थी, अब ओएमआर आधारित होगी। ओएमआर आधारित होगी बेटा, जिसमें आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, है ना। ओएमआर फिलअप करना होगा और ये ये काम RB_Classes के द्वारा विधिवत कराया जाता है। अगर आप RB_Classes को ज्वाइन करते बेटा तो आपको विधिवत तैयार करा दिया जाएगा ओएमआर को फिल कैसे करना है, ओएमआर सीट को भरनी कैसी है, ठीक है ना। आप आपसे गलती नहीं होगी एग्जाम में, आपसे गलती बिल्कुल नहीं होगी, ना के बराबर होगी। लिखित परीक्षा एक से अधिक पालियों में या एक से अधिक दिनांकों में हो सकती है, ऐसा कहा गया, लेकिन अभी सरकार की जो मंशा बेटा वो एक ही दिन में कराने की है। सरकार की मंशा बेटा 11 फरवरी 2024 को एक ही दिन कराने की है, जिसके लिए उसने 5000 सेंटर बना रखे हैं। ये अभी अभी के लिए है, ये अभी जो बात की गई बेटा उसके लिए है ये, ठीक है ना। और ओएमआर उत्तर पत्रक के तीन प्रतियां होंगी, ये ध्यान रखने वाली बात बेटा। जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपको ओएमआर के तीन प्रतियां मिलेंगी, दो प्रति मूल प्रति और बाह्य एजेंसी, मतलब यह है कि दो प्रतियां बोर्ड ले जाएगा और तीसरी प्रति बेटा अभ्यर्थी को होगी, तीन प्रतियां होंगी और कार्बन लगा होगा बेटा, जब गोला करेंगे ना उसके नीचे भी छपता जाएगा, तो आपको तीसरी प्रति लेके आना है जो अभ्यर्थी प्रति होगी, बाकी दो प्रति आपको नहीं लानी है, ठीक है ना, दो प्रति आपको बिल्कुल नहीं लानी है। अगली बात यहां से की जाए तो यहां पर बेटा शारीरिक और मानक परीक्षण क्या है। शारीरिक मानक परीक्षण की बात की जाए तो क्या है बेटा शारीरिक और मानक परीक्षण? तो सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए, सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए बेटा जो शारीरिक मानक परीक्षण है, पुरुषों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ अड़सठ होनी चाहिए, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। पुरुषों के लिए कितनी होनी चाहिए बेटा? एक सौ अड़सठ। किसके लिए? सामान्य और पिछड़े वर्ग के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए पुरुषों के लिए। लेकिन यहीं पर अगर मैं महिलाओं की बात करता हूं तो अनुसूचित जनजातियों की बात की जाए बेटा, अनुसूचित जनजाति के पुरुषों की आयु कितनी होनी चाहिए बेटा? एक सौ साठ। कितनी होनी चाहिए? एक सौ साठ होनी चाहिए, एक सौ साठ होनी चाहिए, ठीक है ना। और यहां पर दिया गया कि सीने की माप उन्यासी सेंटीमीटर और फुलाव के साथ कितना होना चाहिए बेटा? चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। कितना होना चाहिए? चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है ना। और न्यूनतम पांच सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है, ये तो सबके लिए बेटा उन्यासी से चौरासी, मतलब न्यूनतम बेटा पांच सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। और यहां पर दिया गया अनुसूचित जनजातियों के लिए सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाव के साथ बेटा बयासी, यहां पर उन्यासी फुलाव के साथ चौरासी, यहां पर सतहत्तर और फुलाव के साथ बयासी, और पांच सेंटीमीटर इनकी होनी चाहिए। लेकिन महिलाओं के लिए बेटा, महिलाओं के लिए ये अलग है, महिलाओं के लिए हाइट अलग है बेटा। महिलाओं के लिए हाइट क्या है? तो सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जातियों की महिलाओं के लिए बेटा ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? एक सौ बावन सेंटीमीटर। जो पुरुषों के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर था वही महिलाओं के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है ना। जबकि अनुसूचित जनजातीय महिला अभ्यर्थियों के लिए बेटा ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? एक सौ सैंतालीस। कितनी होनी चाहिए? एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो फॉर्म को फिलअप करते समय ये सब ध्यान रखना कि आपकी हाइट, आपकी एज, और ये कहा गया बेटा महिलाओं का जो न्यूनतम वजन है कितना होना चाहिए बेटा? चालीस किलोग्राम, ये ध्यान रखना है ना। तो फॉर्म भरते समय इस फिलअप करवा ले, देख लेना बेटा कितना है। और आप ये भी एक, एक दिमाग रख लेना कि एग्जाम तक जब हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होगा सिलेक्शन के बाद, तो चालीस हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, कॉन्फिडेंस अपने अंदर होना चाहिए, ठीक है ना। नहीं तो हमारी तरह दुबले पतले पड़े रहिए आप।
तो अगली बात यहां से की जाए बेटा, शारीरिक दक्षता परीक्षण की बात की जाए तो शारीरिक दक्षता परीक्षण में क्या है, पुरुष अभ्यर्थी हेतु 4.8 किलोमीटर, लेकिन कितने मिनट में, 25 मिनट में। पुरुषों के लिए बेटा 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में, लेकिन महिलाओं के लिए कम है, कितना, 2.4 किलोमीटर बेटा, कितना, 14 मिनट में। तो 2.4 किलोमीटर 14 मिनट में और 4.8 किलोमीटर बेटा कितने में, 25 मिनट में, ठीक है ना। यहां पर अगली बात समझना, हाँ जी, ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है बेटा कि अगर मान लीजिए कि दो अभ्यर्थी, दो या दो से अधिक अभ्यर्थी का अंक समान हो जाता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। अगर दो या दो से अधिक अभ्यर्थी का पॉइंट बेटा समान हो जाता है तो उनको वरीयता कैसे दी जाएगी, तो बाद में झगड़ा मत करिएगा। वरीयता कैसे मिलेगी बेटा, तो अभ्यर्थियों को वरीयता प्रदान की जाएगी जो अधिमानी अर्हता यदि कोई हो रखते हो। जैसे मान लीजिए कि आरक्षण के आधार पर उनको वरीयता दी जाएगी, ठीक है ना, उनको आरक्षण के आधार पर बेटा वरीयता दी जाएगी। मान लीजिए कि दो से अधिक बच्चों का नंबर अंक एक जैसा हो गया, समान हो गया, तो उनको आरक्षण किसके आधार पर दिया जाएगा बेटा, तो उनको वरीयता उनके आरक्षण के आधार पर दिया जाएगा, है ना। इसके बाद भी यदि दो या दो से अधिक अभ्यर्थी के अंक समान हो जाते हैं तो अधिक आय वाले अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी, यह ध्यान रखना बेटा, ठीक है ना। यदि इसके बाद भी दो या दो से दो से दो अभ्यर्थियों के अंक एक जैसे रह जाते हैं, मान लीजिए दोनों एक ही एक ही कैटेगरी के हैं, है ना भैया, तो एक ही जाति के हैं, फिर भी दोनों का समान हो जाता है तो उनको वरीयता उनकी एज के आधार पर दी जाएगी, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है ये सारे सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके होते हैं। अगले पॉइंट की बात की जाए बेटा, आरक्षण व आयु सीमा में छूट। तो अभी हमने बताया कि जो लंबवत और क्षैतिज आरक्षण की बात की जाए बेटा, तो उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए। तो आपका निवास प्रमाण पत्र ध्यान रखना बेटा, इसको तैयार करवा लो, निवास प्रमाण पत्र तैयार करवा लो, जाति प्रमाण पत्र तैयार करवा लो, ठीक है ना भैया, ये दोनों तैयार होने चाहिए आपके, ये दोनों तैयार होने चाहिए। फॉर्म को फिलअप कराने से पहले दोनों तैयार करवा लो बेटा, ठीक है ना। और आप डोमिसाइल कहाँ के होने चाहिए बेटा, यूपी के। डोमिसाइल कहाँ के होने चाहिए आप, यूपी के होने चाहिए, ठीक है ना। ये सारी बातें आपको याद होनी चाहिए बेटा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के पहले अगर आपके पास ये सारी चीजें नहीं है तो अभी से इसको करवा लो। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थियों के लिए बेटा आरक्षण उत्तर प्रदेश लोक सेवा है ना भैया, इनके द्वारा अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के द्वारा प्रदान किया जाएगा, वो अलग की बात है, ठीक है ना। अगली बात देखना यहां पर, अगली बात की गई बेटा ईडब्ल्यूएस की यहां पर दिख रही है। ईडब्ल्यूएस, जो ईडब्ल्यूएस वर्ग के बेटा उनको आरक्षण प्रदान करने के लिए भी उनको क्या बनवाना पड़ेगा बेटा, ईडब्ल्यूएस वाला जो फॉर्म आता है ना वो बनवाना पड़ेगा। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए बेटा जरूरी है कि उनके पास, ये कहने से नहीं होगा कि हमारे पास आय बहुत कम है तो हमें इसमें शामिल कर लीजिए, ऐसा नहीं होगा, डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए, ठीक है ना। और ईडब्ल्यूएस मतलब होता है बेटा इनको दस परसेंट छूट दी गई। कितने परसेंट दी गई बेटा, दस परसेंट छूट दी गई है। और कितने, जिनकी आय बेटा आठ लाख रुपए से कम है, जिनकी आय वार्षिक आठ लाख रुपए से कम है उनको ईडब्ल्यूएस का फायदा मिलता है, ठीक है ना। तो अगर आपके पास नहीं है तो इसको आप बनवा लीजिए, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तभी आपको इसका लाभ मिल पाएगा, नहीं तो नहीं मिल पाएगा, ठीक है ना।
अगली बात कीजिए बेटा, तो यहां पर वेरिफिकेशन लंबवत वर्टिकल आरक्षण की बात कीजिए बेटा, तो आपको पता है कि अनुसूचित जाति को इक्कीस परसेंट दिया गया है, इक्कीस परसेंट, और इसलिए इनको आयु में कितनी छूट बेटा, पांच वर्ष की छूट दी गई है। तो आपको जाति प्रमाण पत्र तैयार करा करा लेना बेटा, ठीक है ना। और यहां पर दिया गया जिलाधिकारी के अतिरिक्त आप जिलाधिकारी, सिटी मजिस्ट्रेट जो आते हैं ना बेटा, तहसीलदार, ये समाज कल्याण अधिकारी, इन सबसे केसेस बनवा सकते हैं आप, ये इनका होना चाहिए, ठीक है ना। अगली बात की बेटा यहां पर, तो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति बेटा दो परसेंट इनको आरक्षण है और इनकी भी आयु बेटा पांच परसेंट छूट है। ओबीसी को बेटा सत्ताईस परसेंट, इनकी आयु में पांच पांच वर्ष छूट है, ठीक है ना। बाकी शासनादेश द्वारा जो भी होगा वो जारी कर दिया जाएगा। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए बेटा दस परसेंट है, आयु में कोई छूट इनको नहीं दी गई है, ठीक ना। और ये कहा गया बेटा इनका भी सर्टिफिकेट बनना चाहिए, कहां से, जिलाधिकारी के अतिरिक्त जिलाधिकारी, सिटी मजिस्ट्रेट, उप जिला मजिस्ट्रेट, तहसीलदार, ठीक है ना। यहां पर बेटा क्षैतिज आरक्षण की बात की गई, तो क्षैतिज आरक्षण बेटा स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, इसका मतलब होता है कि जो पहले से इस पद पर थे, इस कहीं न कहीं इस पद से जुड़े हुए व्यक्ति थे, तो उनके लिए क्या क्या आरक्षण दिए गए हैं। तो उनके लिए आरक्षण बेटा बेटा अगर आप स्वतंत्रता संग्राम सेनानी तो इनको भी दो परसेंट का आरक्षण मिला हुआ है, ठीक ना। बाकी बेटा भूतपूर्व सैनिक को भी पांच परसेंट, होमगार्ड केवल पुरुषों के लिए बेटा कितना पांच परसेंट, ये सब दिया गया है। और देख यहां पर देख रहे होंगे भूतपूर्व सैनिक के लिए बेटा तीन वर्ष की छूट है। भूतपूर्व सैनिक के लिए कितने वर्ष की छूट बेटा, तीन वर्ष की छूट है, ठीक है ना, ठीक है। बाकी ये महिला के लिए बेटा बीस परसेंट है, तो इनको आयु में कोई छूट अभी नहीं मिली है। आगे बढ़ते हैं भैया यहां पर, और यहां पर दिया गया बेटा भूतपूर्व सैनिक की आयु सेना में की गई सेवा अवधि को उसकी वास्तविक आयु से घटाने पर निर्धारित आयु सीमा से तीस तीन वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, तब मिल जाएगी उनको छुट्टी, ठीक है ना। आगे देखते हैं, बहुत सारी चीजें इसमें दी गई बेटा, भूतपूर्व सैनिक के बारे में बहुत सारी चीजें बताई गई हैं। तो इसको हमने बता दिया कि यहां पर आरक्षण कैसे कैसे आपको मिलेगा। यहां पर दिया गया बेटा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश लोक सेवा, ये बताया गया ना जो नियमावली अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे जिसके पहले हमने पढ़ा था उसके द्वारा। और ध्यान रखना आपका जो बेटा जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए एक अप्रैल दो हज़ार तेईस या उसके बाद का होना चाहिए। आपका जो जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए बेटा एक अप्रैल दो हज़ार तेईस या उसके बाद का होना चाहिए, उसके पहले कमाने नहीं होगा। ध्यान में रखना, चेक कर लेना अपना जाति प्रमाण पत्र, अगर उसके पहले का है अपना निवास प्रमाण पत्र चेक कर लेना, बात समझ गए ना। और मुख्यतः बेटा जाति प्रमाण पत्र अगर उसके पहले का है तो इसे कंप्लीट करवा लो। जाति प्रमाण पत्र बेटा अगर पहले का है ना तो इसे बनवा लो, डेट वहां पर चेक कर लेना क्या क्या है बेटा डेट वहां पर। आरक्षण आयु में छूट का लाभ चाहने वाले उत्तर प्रदेश के आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी आवेदन में अपनी श्रेणी अवश्य अंकित करें, जो उनकी श्रेणी बेटा अवश्य अंकित करनी है। निर्धारित प्रारूप पर सक्षम अधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र भी वहां पर आपको फिलअप करने हैं, जो भी आपको मिला है निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र जो भी वहां पर मांगता है। महिला अभ्यर्थियों द्वारा आरक्षण के दावे हेतु पिता पक्ष, ये ध्यान रखना बेटा, पिता पक्ष से निर्गत जाति प्रमाण पत्र मान्य होगा, यह कहा गया बेटा। तो पिता पक्ष से ही निर्गत जाति प्रमाण पत्र मान्य होगा, ससुराल पक्ष वाला नहीं होगा। बात ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है ना। जिनकी शादी हो गई बेटा तो शादी होने के बाद भी उनका जाति प्रमाण पत्र बेटा पिता पक्ष का ही मान्य होगा, ठीक है ना।
उनके मायके का ही मान्य होगा बेटा, उनके ससुराल का मान्य नहीं होगा यहां पर, ठीक ना। यदि कोई अभ्यर्थी एक से अधिक श्रेणी में आरक्षण का दावा करता है, यदि कोई अभ्यर्थी बेटा एक से अधिक श्रेणी में आरक्षण का दावा करता है तो उसे केवल एक ही आरक्षण का लाभ मिलेगा, ये नहीं कि दोनों मिल जाएगा। बात समझ गए ना, दोनों नहीं मिलेगा, एक ही आरक्षण लाभ आपको प्राप्त हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते बेटा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करते हैं। हेल्पलाइन की बात की जाए बेटा तो यहां पर दिया गया कि आवेदन पत्र भरने में आ रही किसी भी समस्या के निराकरण हेतु आप, ये हेल्पलाइन नंबर है, यहां पर आप इसको कॉल करके पता कर सकते हैं, ठीक ना। जो अंतिम तिथि कब तक बेटा, 18/1/2024 तक ये क्रियाशील रहेगा। ये हेल्पलाइन नंबर 18 जनवरी 2024 तक क्रियाशील रहेगा, उसके बाद नहीं रहेगा। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम होती है, कहीं भी दिक्कत होती है तो आप इसको डायल करके बेटा अपनी प्रॉब्लम दूर कर सकते हैं, ठीक है ना। बाकी फॉर्म भरने जाएंगे तो वहां पर आपको जो जो चीजें ले जानी बेटा तो आपको ले जानी है। यहां पर आप आधार कार्ड वगैरह जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स भरने जाएंगे बेटा, सारी चीजें जो मांगता है ना आपको, वो सारी चीजें आपको तैयार करके रखनी है, तैयार करके रखनी रखनी बेटा। और आप जो फॉर्म सबमिट करें और जो डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड किसी से भी आप पे, पेमेंट कर सकते हैं। जरूरी नहीं बेटा कि आप कैफे वाले से पेमेंट कराएं, पेमेंट अपने अकाउंट से आप कर सकते हैं। तो एक्स्ट्रा चार्ज जो लेते हैं बेटा कैफे वाले, उससे आप बच जाएंगे। एक्स्ट्रा चार्ज से आप क्या होंगे मेरे लाल, बच जाएंगे, ठीक है ना। हाँ जी। संशोधन हेतु कोई अनुरोध नहीं है। अगर आप फॉर्म में गलती होती है तो संशोधन नहीं होगा आपका, बाद में संशोधन हेतु कोई अनुरोध इसमें नहीं लिया जाएगा। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बेटा का भर बैठ कर वहां पर फॉर्म को फिलअप करवाएं। शैक्षिक एवं आरक्षण संबंधित तथा अन्य प्रमाण पत्रों को डिजी लॉकर, यदि आपके पास डिजी लॉकर के माध्यम से तो उसे अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाइए बेटा, कैफे वाला कर देगा जैसे भी आपको समझ में आए। अगर डिजी लॉकर में तो वहां कर लीजिए, ठीक ना। फोटोग्राफ एवं हस्ताक्षर, आवेदन पत्र में अन्य सूचनाओं के अतिरिक्त फोटोग्राफ और हस्ताक्षर भी बेटा अलग अलग होने चाहिए। अभ्यर्थी अपनी रंगीन फोटो आवेदन पत्र में उल्लिखित करे। और यहां पर दिया गया बेटा कितना कितना इनकी माप होनी चाहिए, न्यूनतम 20 केबी तथा अधिकतम 50 केबी ये होना चाहिए, ठीक है ना। और यहां पर बताया गया बेटा नामांकन के लिए फोटो छह महीने के भीतर की होनी चाहिए, नामांकन के लिए फोटो छह महीने के भीतर की ही होनी चाहिए, उससे बाहर उसके बाद की नहीं मानी जाएगी। और उसका बैकग्राउंड बेटा सफेद हल्का ग्रे रंग का होना चाहिए, ध्यान रखना इस बात का, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है ना बेटा, इस बात का ध्यान रखना कि फोटो वगैरह भी आपकी जितनी बताएगी ना अर्हता बिल्कुल वही होनी चाहिए। आवेदन प्रक्रिया के अन्य महत्वपूर्ण बिंदु बेटा, ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया में अभ्यर्थी प्रथम चरण में अपना पंजीकरण करेंगे, जो भी चीजें हैं पंजीकरण करेंगे प्रथम चरण में। द्वितीय चरण में बेटा ऑनलाइन शुल्क जमा भुगतान जो भी आपका ये करना पड़ेगा। तीसरे चरण में शुल्क जमा करने के उपरांत अभ्यर्थी पुनः बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। जो जो उन्होंने भर रखा बेटा उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। और अभ्यर्थीगण को निर्देश दिया जाता है बेटा उनके द्वारा केवल एक ही आवेदन पत्र भरा जाए, ये नहीं कि अगर बेटा एक गलती होगी दूसरा भर दे, गलती हो गई तो हो गई, अब दोबारा नहीं भर सकते आप, ठीक है ना बेटा, गलती हो गई तो हो गई, दोबारा नहीं भर सकते आप। किसी अभ्यर्थी द्वारा उसके एक ही आवेदन स्वीकार किए जाएंगे, उससे अधिक आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे, ठीक है ना।
बोर्ड का निर्णय अंतिम होगा, ये कहा गया बेटा, बोर्ड का निर्णय जो भी होगा अंतिम होगा। और यहां पर अपर सचिव हस्ताक्षर वगैरह दिखाया गया कि बोर्ड का निर्णय जो भी होगा वो अंतिम होगा, ठीक है ना। बाकी लिखित परीक्षा में क्या क्या चीजें आने वाली बेटा आपको पता है, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता, ठीक है ना बेटा, ये सारे सारे आपके आने वाले हैं, तो आप इसको देख लेना, ठीक है। तो सारी सारी आपकी जानकारी रही, ये सारी सारी बेटा आपकी जानकारी रही कि डॉक्यूमेंट के लिए आपको क्या क्या लेना है, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र क्या क्या लगेगा, सारी चीजें हमने बता दी। तो इसको आप बेटा कंठस्थ कर लेना, अभी से तैयार करके रख लेना। आज के लिए इतना ही, आप लोग खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और RB_Classes के ऑफलाइन बैच को जरूर ज्वाइन करिए। सिलेक्टेड संस्था है, सफलता सुनिश्चित करके आपको देती है, ठीक है ना, वो आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है। सफलता सुनिश्चित हो जाएगी तो ऑफलाइन बैच आप जिस टाइम पे चाहेंगे आपको मिलेगी, जिस टाइम पे आप चाहेंगे आपको बैच मिलेगी यहां पर। तो एक बार हमारी संस्था में विजिट जरूर करें, एक बार इसको देखें, परखें और फिर जानें, ठीक है ना। Okay, good bye, take care, धन्यवाद, जय हिंद।